तो कक्षा दसवीं के प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर आ चुके हैं कक्षा दसवीं का pre Board pariksha paper 2022 विषय विज्ञान। तो देखिए विद्यार्थियों, वीडियो को देखिए बिल्कुल लास्ट तक, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए आपका जो विज्ञान का पेपर है प्री बोर्ड परीक्षा का, इसे पूरा का पूरा हल सहित बताने वाले हैं। हाँ दोस्तों, आपके पेपर में कुल टोटल मिलाकर बाईस प्रश्न दिए गए हैं, तो आपको प्रश्न क्रमांक एक से लेकर प्रश्न क्रमांक एक से लेकर प्रश्न क्रमांक बाईस तक का पूरा का पूरा पेपर सॉल्व करके बताने वाले हैं। आप लोगों की जो कॉपी मिली है, उत्तर पुस्तिका मिली है, उसमें जो लिखना है बिल्कुल सही सही सटीक आंसर आपको बताए जाएंगे और सही आंसर बताए जाएंगे। तो चलिएगा बिना कुछ देरी के वीडियो को कहते हैं स्टार्ट। तो आप लोग अपनी पेन कॉपी को उठा लीजिए और जल्दी से जल्दी जैसा हम आंसर बताते जाते हैं आपको सिर्फ लिखते जाना है, आपके 80 अंक पक्के। तो देखिए, क्योंकि दोस्तों आपके विज्ञान में पूरे के पूरे 80 अंक आ जाएंगे। तो चलिए बिना कुछ देरी के वीडियो को कहते हैं स्टार्ट। तो देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले आते हैं आपके सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो देखिए इसमें आपका पहला विकल्प दिया गया है, क्या होगा यदि तनु, क्या होगा यदि तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को लोहे की चूड़ में चूड़ पर डाला जाए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा फर्स्ट नंबर का, जिसमें लिखा है हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड का निर्माण होगा। इसके बाद आता है खा नंबर का, जिसमें लिखा है धातुओं को पतले तार में खींचे जा सकने की क्षमता कहलाती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा तान्यता पहले नंबर का। इसके बाद आता है गा नंबर का, जिसमें लिखा है दो तंत्रिका कोशिका के मध्य के खाली स्थान को कहते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा इस, इस स्नेप्स। क्या आ जाएगा दोस्तों? स्नेप्स। और इसके बाद आता है अगला प्रश्न, यानी कि प्रश्न क्रमांक विकल्प नंबर घा नंबर का, जिसमें लिखा हुआ है घा नंबर में लिखा हुआ निम्न में से अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दूसरे नंबर का ईस्ट। और इसके बाद लिखा है एड़ा नंबर का, जिसमें लिखा है विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा अमीटर। इसके बाद आता है चार नंबर का, जिसमें लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दूसरे नंबर का, जिसमें लिखा है घास, बकरी तथा मानव। इसके बाद आता है छह नंबर का, जिसमें लिखा है विश्व में सबसे तेजी से काम करने वाला प्राकृतिक संसाधन है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा वन। और इसके बाद आता है जा नंबर का, जिसमें लिखा है आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या होती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सात। तो देखिएगा दोस्तों, आपका जो प्रश्न क्रमांक एक है, जिसमें आपको सही विकल्प का चयन करना था, वो पूरा का पूरा हमने आप लोगों के लिए बता दिया है। और इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक दो, जिसमें लिखा है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चलिए तो अब हम आप लोगों के जो रिक्त स्थान हैं उन्हें भी हल करवा देते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर देखिए आपका जो पेज नंबर दो है, इसमें आपको रिक्त स्थान देखने को मिल जाएंगे।
तो देखिए यहाँ पर प्रश्न क्रमांक दो दिया गया है, जिसमें लिखा है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, और इसमें आपका पहला रिक्त स्थान दिया गया है जल एक खाली स्थान ऑक्साइड है। तो इसमें आपको भर लेना है क्या? हाइड्रो। क्या भर लेना है दोस्तों? हाइड्रो। कुछ इस प्रकार से आपको लिख लेना है। और इसके बाद आता है रिक्त स्थान नंबर दो, जिसमें लिखा है धातुएं प्रायः ऊस, ऊस एवं विद्युत की खाली स्थान होती हैं। तो इसमें आपको भर लेना है क्या? सुचालक। क्या भर लेना है दोस्तों? सुचालक। इस प्रकार से आपको सुचालक लिख देना है। इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा है मादा एवं गर्भस्थ शिशु के बीच जैविक संबंध स्थापित करने वाला ऊतक खाली स्थान कहलाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों प्लेसेंटा। क्या हो जाएगा दोस्तों? प्लेसेंटा। इस प्रकार से आपको प्लेसेंटा लिख लेना है। और इसके बाद आता है अगला प्रश्न, यानी कि रिक्त स्थान नंबर चार, जिसमें लिखा है मानव शरीर के अंडाणु का निर्माण खाली स्थान में होता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों आपका अंडाशय। क्या आ जाएगा? अंडाशय। और इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक यानी कि रिक्त स्थान नंबर पाँच, जिसमें लिखा है पराग कोश में खाली स्थान पाए जाते हैं। तो इसका सही आंसर आ, आ जाएगा क्या? पराग कण। क्या आ जाएगा दोस्तों? पराग कण। क्या आ जाएगा दोस्तों? पराग कण। इस प्रकार से आपको लिख लेना है। और इसके बाद आता है रिक्त स्थान नंबर छः, जिसमें लिखा हुआ है अनुवांशिकी के जनक खाली स्थान हैं। तो इसमें आपको लिख लेना है ग्रेगर जोन। क्या लिख लेना है दोस्तों आपको यहाँ पर? चलिए हम लिख के आप लोगों के लिए बता देते हैं। तो देखिए इसमें आपको लिख लेना है कुछ इस प्रकार से, ग्रेगर, ग्रेगर जोन मेम्बर्ड। क्या लिख लेना है दोस्तों आपको? मेम मेंबर, कुछ इस प्रकार से आपको लिख लेना है। और इसके बाद आता है देखिए दोस्तों आपका अगला रिक्त स्थान, जिसमें लिखा है यानी कि रिक्त स्थान नंबर सात, जिसमें लिखा है किसी तार का प्रतिरोधक उसकी लंबाई के खाली स्थान होता है। तो यहाँ पर आपको लिख लेना है अनुक्रमानुपाती। क्या लिख लेना है? अनुक्रमानुपाती। आप लोग आसानी से लिख सकते हो। इसके बाद आता है जा नंबर आठ नंबर का रिक्त स्थान, जिसमें लिखा हुआ है मस्तिष्क का मेरुरज्जु खाली स्थान तंत्र बनाते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका तंत्रिका। क्या आ जाएगा दोस्तों? तंत्रिका। तो ये आप लोग आसानी से लिख सकते हो।
और इसके बाद आती हैं दोस्तों आपकी सही जोड़ी सही जोड़ी मिलाकर उत्तर लिखिए। तो देखिए यहाँ पर आपकी जो सही जोड़ी है यहाँ पर दी गई है। तो चलिए इनका मिलान हम आप लोगों के लिए करवा देते हैं। तो देखिए इसमें आपकी पहली जोड़ी दी गई है सबसे अधिक क्रियाशील धातु, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका तीसरे नंबर में जिसमें लिखा है पोटेशियम। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर की जोड़ी जिसमें लिखा है सामान्य रक्त दाब, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका सात नंबर में। कहाँ हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पर आपका हो जाएगा सात नंबर में। और इसके बाद आती है गा नंबर की जोड़ी, तो गा नंबर की जोड़ी का मिलान हो जाएगा आपका आठ नंबर में। और इसके बाद जो आपकी घा नंबर की जोड़ी है शुक्राणु उत्पादन नियंत्रण, तो घा नंबर का मिलान हो जाएगा आपका फर्स्ट नंबर में। और इसके बाद जो इड़ा नंबर की जोड़ी है जिसमें लिखा है तारों का टिमटिमाना, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका छठे नंबर में, वायुमंडलीय आवर्तन अपवर्तन। और इसके बाद आती है चार नंबर की जोड़ी जिसमें लिखा है लेंस की क्षमता, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका पाँचवें नंबर में। और इसके बाद आती है छह नंबर की जोड़ी, सॉरी दोस्तों चार नंबर की जोड़ी का जो मिलान होगा वो होगा आपका चार नंबर की जोड़ी का मिलान होगा दूसरे नंबर में, जिसमें लिखा है यहाँ पर देखिए चार नंबर की जोड़ी का मिलान हो जाएगा यहाँ पर डाइऑप्टर। इसके बाद जो छह नंबर की जोड़ी है जिसमें लिखा है जरा दृष्टि, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका कहाँ पर, यहाँ पर पाँचवें नंबर में। और इसके बाद है जो जा नंबर की जोड़ी है इसका मिलान हो जाएगा आपका विभवांतर का मिलान हो जाएगा आपका चौथे नंबर में। तो देखिए यहाँ पर आशा कहते हैं कि आपको सभी जोड़ी समझ में आ चुकी हैं। तो देखिए दोस्तों आशा कहते हैं कि आप लोगों की जो जोड़ियां हैं अच्छी तरह से जोड़ियों का मिलान हो चुका होगा। तो देखिए चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि प्रश्न क्रमांक चार, जहाँ पर इसमें लिखा है एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो इसमें आपका पहला प्रश्न दिया गया है शुद्ध जल का पीएच मान लिखिए, तो इसका सही आंसर आ जाएगा सात। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर की प्रश्न जिसमें लिखा है दो या दो से अधिक धातुओं की सामग्री सामांगी मिश्रण को क्या कहते हैं, तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका मिश्र धातु। क्या आ जाएगा दोस्तों, आपको इस प्रकार से यहाँ पर लिख लेना है मिश्र और आपको धातु लिख लेना है। क्या लिख लेना है दोस्तों, धातु लिख देना है। और इसके बाद आता है आपका अगला यानी कि तीसरे नंबर का प्रश्न जिसमें लिखा है हरे पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाले वर्णक का नाम लिखिए। तो इसका सही आंसर आपको लिख लेना है क्या, क्लोरोफिल। क्या लिख लेना है दोस्तों, क्लोरो क्लोरोफिल कुछ इस प्रकार से आपको लिख लेना है। और इसके बाद आता है आपका अगला प्रश्न जिसमें चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है नर युग्मक नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन को क्या कहते हैं, तो इसका सही आंसर आ जाएगा निषेचन। क्या आ जाएगा दोस्तों, इस प्रकार से आपको लिख लेना है। देखिए यहाँ से हम आप लोगों के लिए लिखकर बता दे रहे हैं, तो देखिए आपको इस प्रकार से लिख लेना है। और इसके बाद आता है आपका अगला प्रश्न तो देखिए इस प्रश्न में आपका प्रश्न दिया गया है, लिंग निर्धारण करने वाले गुणसूत्रों के नाम लिखिए। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा क्या? लिंग गुणसूत्र। क्या आ जाएगा दोस्तों? इस प्रकार से लिंग गुणसूत्र आपको लिख लेना है। और इसके बाद आता है छठे नंबर का प्रश्न, जिसमें लिखा है लेंस की क्षमता का सूत्र लिखिए। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा लेंस एल बराबर एक बटे एफ। देखिए आशा कहते हैं कि आपको लेंस की क्षमता का सूत्र समझ में आ गया होगा, एक बटे एफ। आपको इस प्रकार से लेंस की क्षमता का सूत्र लिख लेना है। और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक सात, जिसमें लिखा है निकट दृष्टि दोष दूर करने में कौन सा लेंस उपयोग किया जाता है। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा आपका अवतल लेंस। क्या आ जाएगा दोस्तों आपका? अवतल, अवतल लेंस आपको इस प्रकार से लिख लेना है। और इसके बाद आता है अगला प्रश्न, यानी कि प्रश्न क्रमांक आठ, जिसमें लिखा है, यहाँ पर प्रश्न क्रमांक आठ दिया गया है आपका, जिसमें लिखा है विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक लिखिए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा क्या दोस्तों? आपका ओम। क्या आ जाएगा? ओम। आप इस प्रकार से लिख सकते हो या आपको इस प्रकार से बनाना चाहो तो इस प्रकार से भी आप लिख सकते हो। तो देखिए दोस्तों, ये तो हुए आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न। प्रश्न क्रमांक एक से प्रश्न क्रमांक चार तक आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए गए थे, जो हमने आप लोगों के लिए पूरे के पूरे वस्तुनिष्ठ प्रश्न बता दिए गए हैं। चलिए दोस्तों, इनके बाद आते हैं देखिए दोस्तों आपके दो दो अंक के प्रश्न, तीन तीन अंक के अंक के प्रश्न और चार चार अंक के प्रश्न। तो देखिएगा दोस्तों, एक बार आप लोग अच्छी तरह से यहाँ पर पेपर को देख लीजिए, क्योंकि हम दोस्तों आपके जो आंसर हैं हमने एक जगह अलग से लिख लिए हैं, तो हम आप लोगों के लिए प्रश्न भी पढ़ के बताते जाएंगे, साथ ही आपको वहाँ पर आंसर भी दिखाते जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको पाँचवें नंबर का, छठवें नंबर का, सातवें नंबर का, आठवें नंबर का, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां, चौदहवां, पंद्रहवां और इस प्रकार से देखिए सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, यहाँ पर आपके बाईस प्रश्न दिए गए हैं। तो देखिए अब हम आप लोगों के लिए इन सभी के आंसर बता रहे हैं, तो आप लोग अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखते जाइए। तो चलिए सीधे वहीं पर चलते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, आपका प्रश्न क्रमांक पाँच दिया गया था, श्वसन की क्रिया ऊष्माक्षेपी है या ऊष्मा शोषी, कार्ड लिखिए। लेकिन दोस्तों इसके अथवा का करेंगे हम हल, जिसमें लिखा है तेल एवं वसा युक्त पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर लिखा हुआ है, खाद्य पदार्थों का अपचयन रोकने के लिए उनकी पैकिंग की थैली में से ऑक्सीजन हटाकर उसे नाइट्रोजन जैसे काम, काम सक्रिय गैस से युक्त कर देते हैं, ताकि खाद्य पदार्थों का अपचयन ना हो सके। तो देखिएगा इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक छः, जिसमें लिखा है अमलगन किसे कहते हैं, और इसके अथवा में दिया गया है संक्षारण क्या है। तो देखिए इसका भी हम अथवा का हल करेंगे, जिसमें लिखा है धातुओं का संक्षारण रासायनिक क्रिया है।
जिसके फलस्वरूप धातुओं का क्षय एवं हास्य होता है। और इसके बाद देखिए इसी में लिखेंगे धातुओं की क्षय की क्षरण की क्रिया जिनमें यांत्रिक कारकों के फलस्वरूप धातुओं का हास्य होता है, इस क्रिया में भिन्न होती हैं। धातुओं में संक्षारण वस्तुतः रासायनिक क्रिया अथवा वैद्युत वैद्युत रासायनिक क्रिया के रूप में होता है। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक सात, जिसमें लिखा है मेंडलीफ की आवर्त सारणी के दो गुण लिखिए। और इसके अथवा में दिया गया है न्यूलैंड का अष्टक नियम सिद्धांत लिखिए। तो चलिए इसका भी हम हल कर लेते हैं। तो देखिए इसका भी हम करेंगे अथवा का हल, जिसमें लिखा है न्यूलैंड के अष्टक नियम के अनुसार जब तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के अनुसार व्यवस्थित किया जाता है तो कहीं से भी शुरू कर प्रत्येक आठवें तत्व के गुण पहले तत्व के गुण के समान होते हैं, इसलिए इसे अष्टक नियम कहते हैं। पहला तत्व लिथियम से आरंभ पर आठवें तत्व सोडियम एन ए के गुण लिथियम के समान है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक आठ, जिसमें लिखा है धमनी और सिरा में कोई दो अंतर लिखिए। तो देखिए इसका हम हल करेंगे, धमनी और सिरा के सिरा में कोई दो अंतर लिखिए। तो देखिए इसमें आपका आंसर लिखा है धमनी और सिरा दोनों में दोनों में ही रक्त प्रवाहित होता है। और फिर लिखा है पर धमनी का मुख्य कार्य है हृदय से शुद्ध रक्त ले जाकर शरीर के विभिन्न अंगों में पहुंचाना, जबकि शिराओं का मुख्य कार्य है शरीर के अंगों से अशुद्ध रक्त हृदय तक लाना। और इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक नौ, जिसमें लिखा है कायिक प्रवर्धन किसे कहते हैं। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हाँ दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है। तो देखिए इसमें लिखा है जब पौधों के किसी भी अंग से नया पौधा तैयार हो तो उसे कायिक प्रवर्धन कहते हैं। कायिक प्रवर्धन अलैंगिक जनन ही होता है। प्राकृतिक कायिक जनन पौधों पौधों की जड़ तना तना अथवा पत्तियों से हो हो सकता है, जैसे आलू के कंद, अदरक के प्रकंद, प्याज के बल्ब, अरबी के धनकंद, ब्रायोफिलम की पर्ण कलिकाएँ कालिकाएँ आदि। और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक दस, जिसमें लिखा है मानव में बच्चे का लिंग निर्धारण कैसे होता है। तो देखिए ये और इस इसका आंसर देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है, मानव में बच्चे का लिंग निर्धारण कैसे होता है। निषेचन क्रिया के से में यदि पुरुष का एक्स लिंग गुणसूत्र स्त्री के एक्स लिंग में लिंग से मिलता है तो इससे एक्स एक्स जोड़ा बनेगा, अतः संतान लड़की के रूप में होगी। लेकिन जब पुरुष का वाई लिंग गुणसूत्र स्त्री के एक्स लिंग गुणसूत्र से मिलकर निषेचन करे, करेगा तो एक्स वाई बनेगा, इससे लड़के का जन्म होगा। और इसके बाद आता है अगला प्रश्न, यानी कि दोस्तों आपका इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक कौन सा, ग्यारह नंबर का, जिसमें लिखा है परावर्तन के नियम लिखिए। तो देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों आप लोगों के लिए परावर्तन के नियम लिखिए और इसके अथवा में दिया गया है अपवर्तन के नियम लिखिए। लेकिन दोस्तों हम करेंगे ऊपर वाला परावर्तन के नियम। तो देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हो परावर्तन के नियम लिखे हुए हैं। प्रथम नियम, परावर्तन की घटना के दौरान आपतन कोण तथा परावर्तन कोण का आर का मान बराबर हो रहता है। द्वितीय नियम, परावर्तन की घटना में आपतित किरण, परिवर्तित परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। आ अविलंब आपतन कोण। तो देखिए इस प्रकार से आपको लिख लेना है। और इसके बाद आता है अगला प्रश्न, यानी कि प्रश्न क्रमांक बारहवां, जिसमें लिखा है ओम के नियम लिखिए। क्या दोस्तों प्रश्न क्रमांक बारह में लिखा है ओम के नियम लिखिए और इसके अथवा में दिया गया है विद्युत परिपथ की परि विद्युत परिपथ को परिभाषित कीजिए। तो देखिए इसका हम अथवा वाला ही हल करेंगे। तो देखिए इसमें लिखा है विद्युत परिपथ का अर्थ विद्युत धारा के सतत और बंद पथ को विद्युत परिपथ कहते हैं। परिपथ के टूट जाने से विद्युत धारा का प्रवाह खत्म हो जाता है। विद्युत धारा किसी चालक के विद्युत आवेश के बहने की दर को विद्युत धारा कहते हैं। और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक तेरहवां, जिसमें लिखा है विद्युत विभव क्या है और इसके अथवा में दिया गया है प्रतिरोध किसे कहते हैं। तो देखिए इसका हम करेंगे कौन सा, विद्युत विभव क्या है। तो देखिए इसका ये आंसर लिखा है एकांक धन आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु पर विद्युत विभव की माप है, जिसे विद्युत विभव कहते हैं। ये आपको लिख लेना है। और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक चौदहवां, जिसमें लिखा है परितंत्र किसे कहते हैं और इसके अथवा में लिखा है ओजोन परत के क्षय होने के कारण लिखिए। तो देखिएगा यहाँ पर आपको आंसर मिल जाएगा इसके अथवा का। क्या प्रश्न क्रमांक चौदहवें का अथवा का यहाँ पर आंसर आपको देखने को मिलेगा और ओजोन परत के क्षय होने के कारण यहाँ पर लिखा हुआ है। तो देखिए दोस्तों प्रश्न इसका आंसर है काफ़ी ज़्यादा लंबा है, पढ़ेंगे तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, तो इसलिए आप लोग इसे जल्दी से जल्दी दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट या दोस्तों वीडियो रोक कर जल्दी से जल्दी अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख लें।
और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक पंद्रहवा। तो प्रश्न प्रश्न क्रमांक पंद्रहवा में लिखा है निम्नलिखित रासायनिक समीकरण को संतुलित कीजिए। देखिए इसमें एक समीकरण लिखा है और इसको आपको संतुलित करना है और इसके अथवा में लिखा है रासायनिक अभिक्रियाएं किसे कहते हैं, संयोजन व प्रतिस्थापन अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए। तो चलिए इसका हम कोई सा एक हल कर लेते हैं। तो देखिए इसका हम अथवा का हल करेंगे। तो देखिए प्रश्न क्रमांक पंद्रहवें का है जो अथवा का हल हम कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा है अथवे का उत्तर। तो देखिए ऐसे परिवर्तन जिसमें नए गुणों वाले पदार्थ का निर्माण होता है उसे रासायनिक अभिक्रियाएं कहते हैं। तो देखिए इस प्रकार से इसका आंसर भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो आप लोग इसे आसानी से लिख सकते हो। तो देखिए दोस्तों आप लोग इसे वीडियो को अभी रोक दें, थोड़ा पुश कर लें और आंसर को अच्छी तरह से लिख लें। और इसके बाद आता है दोस्तों प्रश्न क्रमांक सोलहवां, जिसमें लिखा है सूर्योदय के समय सूर्य रक्ताभ क्यों प्रतीत होता है। और इसके अथवा में लिखा है टिंडल प्रभाव को उदाहरण सहित समझाइए। तो चलिए इसमें से किसी एक को हम हल कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों इसमें हम सोलहवें नंबर का करेंगे, जिसमें लिखा है सूर्योदय के समय सूर्य रक्ताभ क्यों प्रतीत होता है। तो देखिए इसका सही आंसर लिखा है सूर्योदय के समय सूर्य क्षितिज क्षितिज के निकट होता है। सूर्य की किरणों को हम तक पहुंचने के लिए वातावरणीय मोटी परतों को से गुजर कर पहुंचना पड़ता है। हमारी आंखें आंखें तक पहुंचने वाला प्रकाश अधिक तरंग दैर्ध्य का होता है, इसलिए सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य रक्ताभ प्रतीत होता है। तो देखिए ये हुआ आपका प्रश्न क्रमांक सोलहवां। और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक सत्रहवां, जिसमें लिखा हुआ है प्रश्न क्रमांक सत्रहवें में लिखा हुआ है चुंबकीय बल रेखाओं के गुण लिखिए। और इसके अथवा में लिखा है फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम लिखिए। तो देखिए इन इनमें दो में से देखिए किसको कर रहे हैं हम। देखिए इसमें हम सत्रहवें नंबर का जो फर्स्ट नंबर में दिया गया है चुंबकीय बल रेखाओं के गुण लिखिए, तो इसको हम हल करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर लिखा है चुंबकीय बल रेखाओं के गुण। चुंबकीय बल रेखाएं एक बंद वक्री बनाती हैं। चुंबकीय बल रेखाएं कभी भी एक दूसरे को काटती नहीं हैं। फिर लिखा है जहाँ चुंबकीय बल रेखाएं पास पास होती हैं, जिस स्थान पर चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरी रेखाओं के समांतर व समदूरस्थ समान दूरी पर होती हैं। तो देखिए ये इसका आंसर लिखा हुआ है। और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक अट्ठारहवां, जिसमें लिखा है भूतापीय ऊर्जा क्या होती है, इसका एक उपयोग लिखिए। तो देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा है इसके अथवा वाले का हम हल करेंगे, जिसमें अथवा में लिखा है जीवाश्म ईंधन क्या है, इससे क्या हानियाँ होती हैं लिखिए। तो देखिए यहाँ पर लिखा है जीवाश्म ईंधन कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैसें गैसें हमें पृथ्वी के भीतर से प्राप्त होते हैं। वैज्ञानिक के अनुसार ये सभी जीवाश्म ईंधन हैं, क्योंकि ये सभी पदार्थ जीवों, वनस्पति एवं तंतु के अवशेषों से बनते हैं। फिर लिखा है पेट्रोलियम से प्राप्त विभिन्न ईंधन जैसे एलपीजी, पेट्रोलियम तथा केरोसिन, मिट्टी का तेल भी जीवाश्म जीवाश्म ईंधन की श्रेणी में आते हैं। करोड़ों वर्ष पूर्व प्रकृति आपदाओं के कारण पृथ्वी पर उपस्थित वनस्पति एवं जीव जंतु पृथ्वी की गहराई में दब गए। धीरे धीरे उन पर मिट्टी एवं रेत की परतें जमती गईं। पृथ्वी के भीतर ऑक्सीजन की अनुपस्थिति, उच्च ताप पर ताप एवं दाब के कारण कालांतर में जीवन अवशेष कोयले में परिवर्तन हो गए। तो देखिए आपका इतना प्रश्न हो गया जीवाश्म ईंधन क्या है। अब इसका देखिए दोस्तों आप लोगों के लिए इसका लिखना होगा जीवाश्म के निम्नलिखित हानियाँ। आपको देखिए प्रश्नों में, प्रश्न में लिखा हुआ है कि इसकी हानियाँ भी लिखना है, इससे क्या-क्या हानियाँ हैं। तो यहाँ पर इसकी हानियाँ लिखी हुई हैं, तो आप लोग जल्दी से जल्दी इसे अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख लें। और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक 19, जिसमें लिखा हुआ है भ्रंजक सुवर्ण एवं धावन सोडा के सूत्र एवं उनके दो दो उपयोग लिखिए। और इसके अथवा में लिखा है जिप्सम से प्लास्टिक और पेरिस कैसे प्राप्त करेंगे, प्लास्टिक और पेरिस के उपयोग लिखिए। तो देखिएगा बच्चों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर हम यहाँ पर देखिए दोस्तों इसके अथवा का हल करेंगे हम, जिसमें लिखा है जिप्सम से प्लास्टिक और पेरिस प्राप्त करेंगे, कैसे प्राप्त करेंगे। तो देखिए इसका आंसर यहाँ पर लिखा है यदि यदि विशुद्ध gypsum C A S O four two H two G two O को एक हज़ार से उन्नीस सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाए तो जाल जलांश का तीन चौथाई भाग निकल जाता है और परिणामी पदार्थ Paris plastic plaster C A S O four एक बटा टू एच टू ओ कहलाता है। पेरिस प्लास्टिक पानी के संपर्क में आते ही शीघ्र ही उसमें मिलकर जिप्सम बन जाता है। और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक 20, जिसमें लिखा है निम्नलिखित कार्बनिक यौगिक के संरच-, संरचनात्मक सूत्र लिखिए, जिसमें लिखा है एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, एथीन। और इसके अथवा में भी देखिए दोस्तों लिखा है निम्नलिखित यौगिक की इलेक्ट्रॉनिक बिंदु संरचना लिखिए। तो शायद दोस्तों हम इसका देखिए यही वाला हल करेंगे अथवा वाला, यानी कि हमको इसकी बिंदु संरचना लिखनी है। तो देखिए दोस्तों इनमें से हम देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हो N H N H three की ये संरचना है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्रम से नहीं है लेकिन पूरी की पूरी संरचनाएँ दी गई हैं। सबसे पहले यहाँ पर एन एच थ्री की यानी कि गा नंबर की संरचना दी गई है, और फिर दूसरे नंबर पर देखिए एच टू ओ यानी कि खा नंबर की संरचना दी गई है, और फिर यहाँ पर आपको सी एच फोर की संरचना देखने को मिल जाएगी यानी कि घा नंबर की। और इसके बाद देखिए सी ओ टू की यहाँ पर आपको संरचना देखने को मिल जाएगी।
तो देखिए दोस्तों, ये हुआ आपका प्रश्न क्रमांक 20। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक 21, जिसमें लिखा है मनुष्य के पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। तो चलिए ये चित्र भी हम आप लोगों के लिए बता देते हैं कि आपको चित्र किस किस प्रकार से बनाना है। तो देखिए यहाँ पर बना है मनुष्य के हृदय का नामांकित चित्र, देखिए यहाँ पर दर्शाया गया है। तो देखिए इसे आप लोग आप लोग वीडियो रोककर बना सकते हो, और यदि इसकी संरचना आपको समझ में नहीं आ रही हो तो देखिए दोस्तों कहीं पर भी ये चित्र आपकी किताब में कहीं पर भी मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा। तो देखिए इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक बाईस, यानी कि आपका लास्ट नंबर का प्रश्न, जिसमें लिखा है किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है, बिंदु की बिंदु को लेंस से कितनी दूरी पर रखें कि उसके द्वारा बिंब का लेंस से 10 सेंटीमीटर दूर पर प्रतिबिंब बने, लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन क्षमता भी ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसका हम कौन सा आंसर कर रहे हैं, तो देखिए यहाँ पर हमने इसका हल कर लिखा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इसका आंसर दिया गया है, तो आप लोग लिख लीजिए। दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं। बाईस नंबर में जो फर्स्ट नंबर पर लिखा है अथवा का नहीं किया है, जो फर्स्ट नंबर पर लिखा है किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी पंद्रह सेंटीमीटर है, तो देखिए उसी का आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है। तो देखिए आपको यहाँ से लिखते जाना है। तो देखिए जिस प्रकार से यहाँ पर लिखा है आप ठीक उसी प्रकार से लिख लीजिए, और यहाँ पर देखिए इतना आप लोग लिख लीजिए। और इतना लिखने के बाद देखिए दोस्तों आपको इतना भी लिखना होगा। देखिए इतना इतना और उसमें लिख लेना है, तब आपका आंसर जाके बनेगा। तो देखिए इतना आप लोग देख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट है दोस्तों, एक बार में नहीं आ रहा तो, तो देखिए आधा आधा स्क्रीनशॉट लिया गया है। तो देखिए यहाँ पर इतना आपको एक बार में इतना लिख लेना है, और इसके बाद आपको दूसरे बार में देखिए दोस्तों जितना उसमें लिख गया है उतना यहाँ से नहीं लिखना है, इतना हर लिख लेना है। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से हमने आप लोगों के लिए टोटल आपके पेपर के प्रश्न क्रमांक एक से प्रश्न क्रमांक बाईस तक का संपूर्ण हल आप लोगों के लिए बता दिया है दोस्तों। अब आपके 80 में से 80 अंक लाने में कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों। इतना हो सकता है कि आपकी राइटिंग वगैरह को, राइटिंग वगैरह के यदि कोई अंक काटता है तो दोस्तों आपके 70-75 अंक आ ही जाएंगे। तो दोस्तों आप लोगों के लिए इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत की दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो पर एक लाइक तो बनता है। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी, आपके सभी सब्जेक्ट के पेपर हल सहित देखने को मिलेंगे, वो भी दोस्तों संपूर्ण हल। हाँ दोस्तों इस चैनल पर आपको सभी प्रकार के संपूर्ण हल पेपर के आंसर देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें, चैनल को कर दें सब्सक्राइब इसी प्रकार के नए नए वीडियो देखने के लिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।